Hello my dear students, you are watching Brain Master Spoken English. Today we will learn phrasal verbs. अभी हम लोग का phrasal verb चल रहा है क्योंकि हमें राइटिंग स्किल के अंदर जाना है। अब ये जो phrasal verb है ये भी बहुत ही important phrasal verb है जो आप अपने राइटिंग में, अपने स्पीकिंग में इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी देखिए ये phrasal verb जो है पहला दे रहा हूँ, be fed up. Be fed up, that means be bored, upset, upset हो जाना यानी कि मायूस हो जाना। मैं फेड अप हो गया, I am fed up of his complaints, उसने जो कंप्लेन किया उससे मैं फेड अप हो गया, उससे मैं मायूस हो गया, मैं फेड अप हो गया। नेक्स्ट बी इन, ये जो phrasal verb है बहुत ही खूबसूरत phrasal verb है। बी इन, बी सबमिटेड, किसी चीज़ को, एप्लीकेशन को आप सबमिट करते हैं किसी टीचर के पास में, प्रिंसिपल के पास में हम सबमिट करते हैं। Be in, the application form must be in by 3 PM on Friday. Application को जरूर दे देना है 3 बजे में के दरमियान में, फ्राइडे में, जुमे के दिन। Next, be in on, be in on, be involve in, किसी में संलग्न हो जाना, किसी में मुलव्वस हो जाना। Ram was the only one who was not in on the plan. Ram अकेला वो पर्सन है जो इस प्लान में मुलव्वस नहीं हुआ था, इस प्लान में शामिल नहीं हुआ था। Be next, be not on, be unacceptable, उसको तस्लीम नहीं करना। The way he is behaving is just not on, is just not on, यानी कि वो जिस तरह बिहेविंग कर रहा है वो एक्सेप्टेबल नहीं है, उसको कोई अच्छा नहीं चाहेंगे। Be off, depart और leave. I am off, it's 5 o'clock, मैं यहां से चला जाऊंगा। कब? ऑफ हो जाऊंगा। यहां पर ऑफ का मतलब है लीव कर देना, चला जाना। कब? 5 बजे। Next, be out, absent from a place, किसी जगह से एब्सेंट होना। इस सेंटेंस को देखिए, she is out on a visit for the day, वो एक दिन के लिए बाहर गई, एक दिन के लिए एब्सेंट हो गई। हम इसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। She is out on, उसने बाहर चली गई या चला गया, और a visit for the day, एक दिन के लिए। नेक्स्ट, बी आउट ऑफ, ये भी बहुत अच्छा phrasal verb है।
Have no more left, कुछ छूटा ही नहीं है। हम जब कुछ कर रहे थे, we are out of coffee, यानी कि कॉफ़ी हमारे पास में है नहीं, खत्म हो गया। We are out of coffee, so I shall have to go and get some, मुझे जाना है और कुछ लेकर आना है। आउट ऑफ कॉफ़ी, कॉफ़ी के बगैर है ये दुकान। अगर मैं कहूँगा ये दुकान में कॉफ़ी नहीं है, आउट ऑफ कॉफ़ी, कॉफ़ी हाँ नहीं है। नेक्स्ट, बी आउट टू, यानी कि अटेम्प्ट करना, बहुत अच्छा ये phrasal verb है। She is out to get him sacked because she hates him, उसे वो नफरत करती है इसलिए उसको कोशिश कर रही है कि उसको सैक्ड कर दे, यानी कि निकाल दे। देखिए सैक्ड माना निकाल देना, उसको बर्खास्त कर देना। नेक्स्ट, बी टेकन अबाक, आश्चर्य हो जाना। बी शॉक्ड, शॉक्ड हो जाना। टेकन अबाक, आश्चर्य। I was taken aback when I saw him because he has lost all his hair. मैंने उसको जैसा देखा मैं टेकन अबाक हो गया, मैं आश्चर्य हो गया। क्यों? उसने he has lost all his hair, उसने पूरा सब हेयर को खत्म कर दिया था, अच्छा नहीं लग रहा था, इसलिए मैं शॉक्ड हो गया। Next, be up, be out of bed, बिस्तर से उठना, आप इस्तेमाल करिए। She is not up yet, उसने अभी तक नहीं उठी है। नेक्स्ट, बी अप, फिर उसी बी अप का इस्तेमाल करो। Have increased और राइजिंग, और कोई सामान का कीमत बढ़ जाना, शोरिंग अप होना। जब कोई सामान का बस ये बढ़ जाता है, शोरिंग अप होता है, उसको हम बी अप भी कहते हैं, उठना ऊपर। The company's profits are up by 15%, company का प्रॉफिट जो है अभी 15% बढ़ गया है। Next, be up to, be good enough, बहुत अच्छा होना। He is not up to the job, वो इस जॉब के काबिल नहीं है। गेट सम वन एल्स, किसी दूसरे को ला के यहाँ रखो, यानी कि he is not up to the job, वो अभी ये जॉब के काबिल नहीं है। Next, be up when the time for something finishes और एक्सपायर, किसी का वक्त खत्म हो गया। Time's up, let's submit the copy, चलिए कॉपी सबमिट कर दे, टाइम खत्म हो गया। क्लास के अंदर में हम खड़े हैं, हम कहें my dear student time's up, times खत्म हो गया, आप कॉपी दे दीजिए, time's up. It is very easy to use in your speaking, writing, ये सब बहुत ईजी है। मैंने जितना कहा बी इन, बी ऑफ, इस तरह बी आउट, इसका इस्तेमाल हर वक्त कीजिए, आप इसको प्रैक्टिस कीजिए, इसको बार बार देखिए।
Okay, मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब अभी नहीं किए कर लीजिए, लाइक कीजिए, फिर मैं आपके सामने दूसरा वीडियो लेकर आऊँगा। Thanks a lot.